वाई क्या का लाएंगे प्रोटीन्स ठीक है हाँ तो P for Pulses, P for प्रोटीन्स P for Pulses, P for प्रोटीन्स जितना भी प्रोटीन्स हो गए वाई क्या का लाएंगे वाई क्या का लाएंगे प्रोटीन्स ठीक है तुन पा रहे हो, आप सभी ध्यान नहीं दे रहे हो पढ़ाई पे उसके बाद function of proteins लिखिएगा function of proteins हाँ लिखिएगा function of proteins पंसन प्रोटीन्स में लिखिएगा इट रिपेर दा डेमेज पार्ट आप आपर बड़ी इट रिपेर दा डेमेज पार्ट आप आपर बड़ी तो जब भी आप से कोई पूछेगा प्रोटीन्स क्या होता है प्रोटीन्स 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 प अब आता है बड़ी बिल्डिंग फूड हाँ इसमें लिखिएगा बिटामिन्स येस बड़ी बिल्डिंग फूड में बिटामिन्स आते हैं प्रोटेक्टिव फूड में पल्से जाते हैं ठीक है बीफ और बिटामिन्स होता है बीफ और वेरियस टाइपस आफ फूट एंड वेजिटेबल होता है बीफ और बिटामिन्स बीफ और वेरियस टाइपस आफ फूट एंड वेजिटेबल जितने भी various types of fruit and vegetables हो गए वह क्या कालाते है vitamins कालाते है ठीक है याद रखने का तरीका मैंने बता रहा हूँ B for vitamins, B for various types of fruit and vegetables Yes जितने भी various types of fruit and vegetables हो गए वह क्या कालाते है vitamins अब फंसन अफ बतामिन लिखियेगा मैं फंसन अफ बतामिन अप्स अब बतामिन आजिंस येर मैं लिखियेगा अचीज आपो काई अब फंसने ये येपियेगा करदाए आपकशन येपका हएब हाँ, bodybuilding food में हम बताए थे, what is bodybuilding food, those food which helps to construct and build of our body, that food is called bodybuilding food, bodybuilding food का एक पार्ट होता है, जिसका नाम है vitamins, beef for vitamins होता है, beef for various types of fruit and vegetables होता है, ठीक है, इसी को क्या कहा जाता है, vitamins, अब आता है function of vitamins, लिखें, function of vitamin, क्या होगा function of vitamin में, पहले कोई पढ़े हैं, कोई बता सकते हो, कोई बता सकते हैं, कोई vitamins का function बता सकते हैं, कोई vitamins का function बता सकते हैं, यस, क्या करता हैं, function of vitamin, लिखेंए, लिखें, लिए, helps it helps in it helps to fight against the disease disease के against में vitamin help करता है body को fight करने में ठीक है एक ही फंसन आप याद रखो vitamin हमेशा help करता है disease के against में fight करने में मैंने अभी बताया proteins sorry पहला बताया body building food उसके बाद बताया protective food उसके बाद बताया energy giving food फिर से आप सभी ध्यान से सुने energy giving food वैसे food को कहेंगे जो energy provide करती हो हमें वैसे food को energy giving food कहेंगे ठीक है इसका दो पाट हो जाता है एक हो जाता है carbohydrate दूसरा हो जाता है fat ठीक है carbohydrate C for carbohydrate होता है C for cereal होता है जितने भी cereal हो गये वह सब carbohydrate में आएंगे और fat F for fat होता है F for fatty substances होता है fatty substances कहने का मतलब ही हो गया worldly substances जितने भी worldly substances हो गये वह fats के अंदर गताते हैं और function of carbohydrate it gives us energy for doing work function of fats it keeps us warm या हमें warm रखने में मदद करता है अब उसके बाद आता है protective food protective food में आता है proteins क्या आता है proteins proteins किसको कहेंगे P for proteins P for pulses all the pulses is known as proteins जितने भी pulses हो गये हुआ क्या कहलाएंगे proteins कहलाएंगे ठीक है अब या इसका function क्या हो गया it repair the damaged part of our body या damaged part जो है हमारे body को उसको repair करने में मदद करता है उसके बाद है body building food body building food आप उसी से पता चलता है body building food those food which helps to build or construct of our body that type of food is called body building food इसमें आ जाता है vitamins क्या आता है vitamins B for vitamins होता है B for various types of fruit and vegetables होता है V for vitamins and V for various types of fruit and vegetables जितने भी various types of fruit and vegetables हो गए हुआ क्या का लाएंगे vitamin का लाएंगे और vitamin का mindfulness क्या हो गया it helps to fight against the disease इतना समझ में आई आई आप सबीको